जीवन साथी की वो चार बाते जो लगती हैं घलत लेकिन भविशे में करती हैं रिष्टा मजबूत जीवन में कभी भी हालात एक समान नहीं रहते हैं यह बात पार्टरनर के साथ रिष्टे पर भी लागू होती है कई बार हमारे रिष्टे में भी कुछ ऐसी बाते होती हैं जो किसी भी संबंद के लिए सही नहीं ठैराई जा सकती हैं लेकिन इनी गलत लगने वाली बातों की बदौलत भविशे में आपका रिष्टा और मजबूत हो जाता है आईए जानते हैं जीवन साथी की वो चार बातें जो अक्सर गलत लगती हैं मदद के लिए न कहना कई बार आपका पार्टर्नर किसी मुसीबत में फंस जाता है और आप उसकी मदद नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप पार्टर्नर के प्रती सहयोगार्त मकरवयया नहीं रखते हैं इसे हम दूसरे नजरिये से भी देख सकते हैं मुसीबत में एक दूसरे की मदद न करने का मतलब यह भी हो सकता है कि आप अपने पार्टरनर की काबिलियत पर भरोसा करते हैं कि वे उस मुसीबत से आसानी से लड़ लेगा लेकिन वे आपसे मदद मांगे तो जरा भी देर न करें लड़ाई एवमन मुठाव रिष्टे में छोटी मोटी लड़ाईयां तो चलती रहती हैं आप हमेशा इस सोच में डूवे रहते हैं कि यह लड़ाईयां आपको नुकसान पहुचाएंगी लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता है आपकी लड़ाईयां इस बात को बताती हैं कि भले ही आप एक दूसरे को प्यार करते हों लेकिन आप अपनी सोच और उसूलों से कोई समझोता नहीं कर सकते हैं अपनी बातों को मन में रखने से बेहतर है कि आप वेह बात अपने पार्टरनर को बता दें बहस पार्टरनर को समझने में मदद करेगी अलग सोच रखना यह सोच बिलकुल गलत है कि एक ही सोच वाले लोगों का रिष्टा ज्यादा मजबूत होता है असल जिंदगी में यह बात लागू नहीं होती है अगर आपकी सोच आपके पार्टरनर से अलग है तो जायज है कि आप दोनों के नजरिय भी अलग ही होंगे और यही नजरिया आपको किसी भी मुसीबत से निकलने में मदद कर सकता है आप अपनी सोच और पार्टरनर की सोच को मिला कर हमेशा तकरार ही नहीं बलकि कुछ इनोवेटिव भी कर सकते हैं